इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म तरीका सिखाएंगे. अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए आपको सलाह दी गई खुराक के अनुसार नियमित रूप से इस दवा का उपयोग करना चाहिए. यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका रक्ट शरकरा का स्तर बहुत अधिक बढ़ सकता है जो जटिलताओं के जोखिम में डाल सकता है. यह उपचार कार्यक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए जैसा कि आपके डॉक्टर ने सलाह दी है. इस दवा का सबसे आम दुश्प्रभाव निम्न शरकरा का स्तर है. इसे रोकने के लिए दवा की केवल सही खुराक इंजेक्ट करना, नियमित बोजन करना और नियमित रूप से अपने रक्षरकरा के स्तर की निगरानी करना महत्वपून है. अत्यदिक शराब पीने से भी आपके रक्षरकरा के स्तर में गिरावट आ सकती ह अन्यद दुश प्रभावों में इंजेक्शन्स थल पर अलजी जैसे लालिमा, सूजन, या सक्त गांट शामिल है इंसुलिन लेने के दौरान कुछ लोगों का वजन बढ़ जाता है जब आपका बलड शुगर लेवल कम हो तो इस दवा का इस्तिमाल ना करें उपचार शुरू करने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको कभी किद्नी, लिवय या दिल की समस्या हुई है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसका इस्तिमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए Lantus Solution for Injection के उपयोग मधुमे Lantus Soluster Solution for Injection इंसुलिन का एक मानब निर्मित रूप है जो उच्च रक्ट ग्लुकोस के स्तर को नियंतरित करने में मदद करता है यह इंसुलिन की जगह लेता है जो सामान्य रूप से शरीर में उत्पन होता है यह glucose को आपकी कोशिकाओं में जाने में मदद करता है ताकि आपका शरीर उर्जा के लिए इसका इस्तिमाल कर सके रक्त शरकरा के स्तर को कम करने से मधुमें की गंभीर जटिलताओं जैसे गुर्दे की क्षती, आँखों की क्षती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम करने में मदद मिलती है आपको यह सीखने की आवश्यक्ता होगी कि इस इंसुलिन को कैसे, कहां और कब इंजेक्ट किया जाए, ताकि यह सबसे प्रभावी हो अहार और व्यायाम के उचित कार्यक्रम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य, स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी अधिकांश दुष प्रभावों को किसी भी चिकित सा ध्यान देने की आवश्यक्ता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है अपने चिकित सक से परामर्ष करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं लैंच के सामान्य दुष प्रभाव, हाइपोग्लाइसीमिया, निम्रक्ट शरकराकास्तर, उच्छरक्ट चाप, पेरिफेरल इदिमा, डस्त, मूत्र पत के संक्रमन, आटो एंटीबोडी गठन, पीज दर्द, उपीश्वसन पत का संक्रमन, मोतिया बिंद, लैंच सॉल्य इंजेक्शन का इस्तेमाल कैसे करें, आपका डॉक्टर या नज आपका मार्ग दर्शन करेंगे कि इस दवा का उप्योग कैसे करें, वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद